कौवा और घड़ा। एक कौवा जो प्यास से आधा मुर्दा था, एक घड़े पर आया जो कभी पानी से भरा हुआ था। लेकिन जब कौवे ने अपनी चोंच घड़े के मुंह में डाली तो उसे मालूम हुआ कि बहुत कम पानी बचा है और ये कि वो इस तक पहुंचने के लिए नीचे तक नहीं पहुंच सकता था। उसने कोशिश की और कोशिश की, लेकिन आखिरकार मायूसी से दस्तबरदार होना पड़ा। फिर उसे ख्याल आया और एक कंकर लेकर घड़े में गिरा दिया। फिर इसने एक और कंकर लिया और उसे घड़े में गिरा दिया। फिर इसने एक और कंकर लिया और उसे घड़े में गिरा दिया। आखिरकार उसने अपने करीब पानी को चढ़ते देखा और चंद मजीद कंकरियां डालने के बाद हा अपनी प्यास बुझाने में कामयाब हो गया और उसकी जान बचाई। कहानी की तालीम यह है, थोड़ी थोड़ी मिकदार में चाल।